इस वीडियो में मैं आपको Louis Vuitton के स्टोर के अंदर लेकर जाऊंगा और इसके खास बात बताओ मैं आप इस बॉटल को रीफिल भी करा सकते हैं जी हां 32,500 रुपे का तो ये पूरा डीटेल हलो एवरीवन वेलकम बैक तो मैं चैनल लालत फ्रेग्रेंस और आज की वीडियो बहुत ही अलग होने वाली है बहुत इंप्रस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज मैं अपना फेवरेट पर्फ्यूम लेने जा रहा हूं जिहां जिनोंने मेरी पूरानी वीडियो देखिए उ लुई बटॉन का ऑंब्रे नॉमाड और यह जो फ्रेग्रेंस में लेने जा रहा हूं मैं डर्क्ट शोलूम से लेने जा रहा हूं जो डेली के वसंद कुंछ में डेलफ एंपोरियों में और इंट्रेस्टिंग बात यह रहीगी कि लेने तो में ओम्रे नॉमाड जा रहा तो इंप्रस्टिंग बात यह होगे कि क्या मैं आपना डिसीशन चेंज करूंगा वहां जाके या मैं ओम्रे नॉमाड ही लूंगा या मुझे और बाग यह देखते हैं कि वहां पर मुझे कौनसा फ्रेगरेंस पसंद आजाए और दोस्तों मैं इस पीच में कुछ अच्छे खासे नए फ्रेगरेंस भी लिये हैं कुछ नीश फ्रेगरेंसे उसमें और कुछ डिसाइनर फ्रेगरेंसे तो रास्ते में आप मेरे साथ चलें दोस्तों ओद ए सःक्वेश नए य481 फ्रेगरेंसे यह होगा लुघिया ब väldigt जा मैं आपको चौह लिए क्रफियुन के अन दर लेकर जाँ बताऊंगा मैं आपको दिखाउंगा कि वहां पर कैसा एक ऐसा उ land कि महानों होता है और कैसे वहां पर एक करते हैं उर 820 य trudन ओन सूँआ जा रहा हूंकpaper फ्रेवरिवर्फंय को शॉच काफ अर। तो मेरे चलते हैं और बावार्स्टे में आपको बताऊंगा जो कि आपको बदा रहा था कि मैंने कुछ नए फ्रेक्रेंस लिये हैं किसले कुछ दिनों में तो उसमें से एक फ्रेक्रेंस है जो मैंने भी लिया है वह यह है तॉम फॉर्ड का ब्लाक और्क और यह प्यॉर परफॉर्म वर्शन है काफी स्ट्रॉंग पर्फ्यूम है यह काफी दिन से में ट्राय कर रहा हूं इसको और वुडी और एक अर्दी फ् फ्रेक्रेंस है मतलब अगर इबनिंग में विंटर भी चल रहें तो उसके लिए तो बहुत ही अच्छा फ्रेक्रेंस है यूनिसेक्स फ्रेक्रेंस है और परफॉर्मेंस के बात करूं तो 24 गंटे से जादा लास्ट कर रहा है और इसका स्याज जो है जो मैंने दस फीट तक देखा है तसे 12 फिटे दूर तक स्मेल आ रही है तो काफी अच्छा फ्रेक्रेंस है इसको मैंने इसका रिव्यू भी बनाया है आप मेरी परणी वीडियो में देख सकते हैं दूसरा जो फ्रेक्रेंस है जो मैंने अभी रिसेंट भाई किया है बहुत ही एक नीश फ्रेक्रे यह मैंने अभी लिया है लगवाग मुझा ठारा उनिशार का पड़ा है जो इसके मर्पी है वो 35600-500 संथिंग है पीस्टमोड फ्रेक्रेंस है एक वुडी और इसमें स्वीट फ्रेक्रेंस है उदा इसके अंदर लेटन जो है उसमें उद नहीं है लेकिन इस एक्स्लूसिफ का क्लब ब्लाक जी हां और एडीटी वर्जिन में आता है एडीटी वर्जिन में होने के बाद भी काफी स्ट्रॉंग पर्फ्यूम है यह और एक इसमें बंजोईन का नोट है और डार्क बर्बन काइंड ओफ्रेक्रेंस है इसकी और विंटर के लिए बहुत अच्छा फ्रे यह दिजाइनर और नीश के बराबर है बहुत ही अमेजिक फ्रेक्रेंस है की अच्छी केरते एक जो है कर अजो हो का kron है आध मैं कह सकता हूं यह वह क्लों तो नहीं है उसका बट यह अलग हीट पलेता है बाद में थोड़ा स्टार्टिंग में फ्रेश नोट है इसके अंदर और एक लेमन का नोट है लेकिन बाद में थोड़ा अलगी डिरेक्शन ले लेता है जो बिल्कुल की डेवेंटस से नहीं मिलती है तो मंसेरा ने इसमें अपना ही फॉर्मॉलेशन किया है जो बहुत ही अच्छा चिछां की काफी पॉपलर फ्रेओंस जैसे गया समर्स के लिए और टैने जहाएं और विंटर्ज तरीके से ये व्रेड़न्स विंटर्स के लिए है और टाम-फोड का ऊढूड-बूड आता है उसकाड़ i.e ने है इसके अन्दर उसे मिल जूटी फ्रेक्रेंट है और बहुत ही अच्छी फ्रेक्रेंस है काफी सबस्सक्रिण से सबाइस मिलग जाती आपको dorm water का ही इसमें मजा आ जाएगा performance वी इसकी काफी अच्छी hai winter's के लिए fragrance जिस तरीके से इलन blue जो है ुर्ण के लिए popular है उसी तरीके से यह fragrance ke winter के लिए बहुत ही अच्छा है तो आप इसको भी конц zapc bit कर सकते हैंане तो फ्रेंट्स एक जो पर्फिम मैंने लिया है वो जेड़ जॉफ का है यह जफीरो कि 1861 लाइन की तरफ से आता है यह और आप लोग जानते होंगे काफी लोग कि इस लाइन में रेनेस्टा भी है और एक नेक्सॉस भी है जो काफी पापुलर है इस लाइन में इस फ्रेग्र वाइन का एक मस्त आता है उसका नोटेस के अंदर तो यह इंसेंज सी काइंड ओ फ्रेग्रंस है और एक मिडल इस्टैं फ्रेग्रंस है जिसको जईर्ज उफ ने वेस्टर नाइस किया है और जेड़ जो है वह काफी इसमें परफ्रक्शन देता है वेस्टरमाइस करने में तो इसको तोहीं भी अलगा सकता है मैं कहनगा यह जादा-atar तो मैंने ले लिया यह एक टेस्टर बॉटल है मुझे यह यह वी काफी सस्ता पड़ा लगब चार अजार में मुझे टेस्टर मिल गया 100 ml की कॉंटेटी माता है और इसके अंदर फिग का नोट अपर फिक मतला है जबनानमें जिर नहीं जो फ्रेश फूट होता है उसका नोट निटर और एक वुडी की और फ्रेंगरेंस और आज के बुकिले हुआ अच्छे है और लॉंग Anda क्यूंत अदू का ओक्लवियल्यों की का घटिक करूण भी नहीं बना पाया बट अब से में रेगुलर वीडियो बिना हमगा कंसिस्टेंट प्रम गांची सोल फिरेख दो इन्ताइस सूल परेख दो लेगुलर वीडियो अभीजल परेख दो बट दो झाल झाल मैंने यह फेवरिट फ्रेग्रेंस ले लिया है और जैसे कि मैंने स्टार्टिंग आपको बताया था कि मैं दूसरा फ्रेग्रेंस पी ट्राय करने गया वहां पर लेकिन सबसे बेस्ट मुझे यही लगा और आप सोच रहे होंगे सारे कि कि अचानक से बीडियो के स्टार्टिंग में कपड़े भी दूसरे थे मेरे और गाड़ी भी दूसरी थी चेंज कैसे हो गया वह मापको अभी उस दिर में बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको इसकी पैकेजिंग दिखाता हूं यह अलबी का बैग है अभी क्या है कि क्रिस्मस क सीजन चल रहा है तो उन्होंने क्रिस्मस की थीम पर यह बैग दिया है वरना उनका आइकॉनिक जो औरेंज कलर का आता है वही मिलता है और इसके अंदर है यह पर्फ्यूम इसके अंदर है और कुछ तीन-चार मुझे उन्होंने सैंपल्स भी दिये हैं यह तो इसको साइड रखता हूं और इसको खोलता हूं यह बाक्स है इसका और इसको यह ऐसे खुलता है आ इसके अंदर ऐसे बाक्स है और शिंदर ब dipping ऐसे सिट होती है कि यह बाटल आ आप देख सकते हैं और आप देख सकते हैं बॉस्त मिली इंज्स और कॉल एंझारे विल अधाय वाल नेन उसके में आज ही कर आई है तो जो मैं आपको को बता रहा था कि जो यह गाड़ी और कपड़े चेंज हुए वह इसी रीजन की विशे चेंज हुए क्योंकि जिस दिन मैंने यह फ्रेग्रेंस खरीदा था उस दिन उनकी मशीन खरापती और उन्होंने कहा कि आप एक दो दिन बाद आ जाईए तो हम आपको इंग्रेविंग में सेम इसमें भी ऑप्शन था लेकिन स्टोर पर पता चला कि वहां पर कोलर ऑप्शन नहीं है अगर आप देख सकते हैं इस पर एल के लिखा हुआ तो थोड़ा सा मैं इससे डिसपॉइंट हुआ कि लवी जैसे जो ब्रैंड है वो शो कर रहे हैं ऑनलाइन की गोल्ड कलर में ऑप्शन है बट नहीं था और दोस्तों अगर मैं इसकी पैकेजिंग के बात करूं तो यह कार्ड बोर्ड का है गत्ता है यह पुरा तो मैं कुछ जादे इंप्रेस्ट नहीं हूं पैकेजिंग से बहुत ही नॉर्मल पैकेजिंग कुछ ज्यादा लग्जूरियस पैकेजिंग नहीं है यह बीक नॉर्मल सा बॉक्स है और बत्तिस अजार पांसो रुपेश पे पीछे भी लिखा हुआ है अमर्प यहां पे लिखी हुई है इसके बारे में आपको बताऊंगा यह फ्रेग्रेंस कैसा है और मैंने महाँ पर काफी सारे फ्रेग्रेंस से स्ट्राइक किये यही था कुछ मुझे बहुत ही नॉर्मल लगे लेकिन बेस्ट यही है लुई बिटॉन का सबसे बेस्ट सेलिंग प्रोफ्यूम भी यही है और इसके बारे में आपको स्टोर का अगर एक्सपीरेंस बता हो तो मैं स्टोर में गया वहाँ पर एंप्लोई काफी अच्छे थे वांब वैलकम किया और हमें जब तक यह इंग्रेविंग हो रही थी तब तक उन्होंने हमें वां बिठाया कॉफी पलाई उन्होंने अच्छे वो पूरा वीडियो है आप देख सकते हैं यह वीडियो भी बात करूं मैं अगर इसकी खुश्बू की तो ओम्रे नुमार्ट जाना जाते है अपनी परफार्मिस की वज़े से यह एक बीस्ट मोड फ्रेग्रेंस है और यह सच में बहुत जादा बीस्ट मोड है यह इतना ब इसाद की में नॉट से इसमें तो दो इन जो पहाएं के लिगा जिए पूटता है जो बहुत हमें इनसैंस को स्मोडा है वह बहुत अच्छा लगता है इसमें अक फ्रेग्रेंस पीया है तो में अगर मैं बात करूँ जब जो ड्राइडाउन आता है जो यह फ्रेग्रेंस ज्यादा इस फ्रेग्रेंस की यूएस पी है वह इसका ड्राइडाउन है स्मोकी लेदरी और एक स्वीट स्वीट खुश्बू है इसकी और कहीं भी यह स्कैंग की उद नहीं लगता है कि एक फीकलिस्ट काइंड ऑफ उद इसके बिल्कुल भी नहीं बहुत ही अच्छे से ब्लेंड किया गया बहुत ही सूपर्ब कॉलिटी है आप लब से दो चीज़ कर सकते हैं एक तो उनके महेंगे प्राइसेज और दूसरा क्वालिटी तो यह हो गया है इंडिया में और दुबई में यह महेंगा है 40,000 का दुबई में है फ्रांस में थोड़ा सस्ता है क्योंकि हमाँ पर ड्यूटी नहीं रगती है और लगबक एक साल पहले 37,000 का इंडि लोग आप से पूछेंगे और स्टार्टिंग जो होता है उसका नोट आता है आपको साफ साफ़ पतालगेगा कि गुलाब जैसे कुश्वू है फिर ट्रांजिशन साहते हैं इसके ब्लकुल भी नहीं है रांजिशन साहेंगे रैसपेरी का नोट आएगा बन्सवीन का नोट प्राइस बढ़ चुके हैं इसके और और भी बढ़ रहे हैं तब भी यह एक नीश फ्रेग्रेंस जो लाइन है उसमें इसका प्राइस तब भी अच्छा प्राइस है मेगनेटिक कैप से कैप है इसका और आप देख सकते हैं इसमें इनका लोगो है लवी का बहुती लग्जियूरियस लगता है और स्टोर में भी बहुती लग्जियूरी फील थी और यहां से दूर है एक गंटे का रास्ता है ट्राइफिक भी मिलता है रास्ते में तो मुझे दुबारा जाना पड़ा इंग्रेविंग के लिए बट कोई नहीं चलता है और बस अगर यह गोल्ड में हो जाता तो मैं बिल्कुल कंप्रेटिटी सेटिस्वाई हो जाता इस बॉ दो लगानी है उसे जाधा मत लगाना क्योंकि यह बहुत ही बहुत ही जाधा पॉटेंट नहीं पर प्राइस है पचास थारुपे अगर मैं इसकी बात करो तो आप इसको विंटर्स में लगाईए विंटर्स में बहुत अच्छा लगता है यह फ्रेग्रेंस और स्पेशल ओ लगाईए आपका फ्रेग्रेंस कभी भी लगाईए को रोक नीरा लेकिन यह फ्रेग्रेंस स्पेशल ओकेशन में ज्याद अच्छा लगता है और तो उस हिसाब से आप इसको काफी सालों तक चला सकते हैं क्योंकि दो श्प्रेंगे वह भी स्पेशल लोकेशन पे तो यह 100 ml काफी अच्छी कॉंटिटी है और इसकी खास बात बताओ मैं आप इस बॉटल को रीफिल भी करा सकते हैं जी हां 32,500 रुपे का तो यह पूरा रीटेल पैक है लेकिन अगर आपकी बॉटल खतम हो जाए तो 18,000 रुपे में आप इसको रीफिल करा सकते हैं सेम जूस मिलेगा सेम कॉलिटी मिलेगी कोई डिफ्रेंस नहीं मिलेगा आपको आपके कुछ 12-15,000 रुपे बच जाएंगे क्योंकि लगबग 18 हो गया 14,500 रुपे करी बचेंगे आपके तो अगर आप रीफिल कराएंगे तो 15,000 रुपे आपकी सेविंग भी होगी इसमें लगबग तो अगर और चीप की बात करूं फ्रेग्रेंस की जो इसका क्लोन है वो है मैंसन अलहंब्रा का आता है यॉन लवे ओंब्रे वो भी काफी मिलता जुलता है क्वालिटी थोड़ी डाउन है वाइस ऑफ दसो जो है उदर एक उसकी क्वालिटी ज्यादा बैटर है तो 45,000 रुपे में आपको वह मिल जाएगा आप उसको कर सकते हैं मिलता जुलता है इस और यह उनिसेक्स फ्रेग्रेंस है इसको फीमेल्स भी आराम से लगा सकती है और कुछ फीमेल्स जो इसको यूस भी करती है मैं जानता हूं ऐसे कुछ फीमेल्स को आप इस फ्रेग्रेंस को जरूर कर सकते हैं बहुती अमेजिंग फ्रेग्रेंस है बहुती जाना माना फ्रे